आईये आपका फिर से स्वाधत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर मैं मनोविकार सेख्सरोग संभोहन तथा व्यस्टनुवी तग्याउं महाराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ लोगों को जब हम बोलते हैं न कि भविश्य करू तयार तो भविश्य तो तयार करते हैं लोग मगर वह सब आता है अतित से तो मैं आज बात करने वाला हूं आपसे कि अतित को नश्ट करो अतित को खतम करो अतित को मिटा डालो और भविश्य का निर्मान जो है वह भविश्य ने सबस्क्राइब करें आपका स्वागत है से लोगों को जबने हम भोलते कि आप गोल करो करो अपका करियर क्या है अपका स्टैबिलिटी ऑपका इंकम कितना रहेंगा आपका बिजनेश फांक कितना करोगे आपकी रिलेशनशिप कैसे गाड़ी बढ़ी आप खरीद एंगे आपका इसके बाघब का सब fell uni अ करो करो कुश्क प्लेनिंग करो बहूं करो hizo देमेश कर लेता है पास बारबार बार आते रेता है भविष्य में जो है भविष्य निर्मान करने के लिए पास अतीत बार बार अ loving में क्या करना यूक एक चोलिक पास से मतलब अतीत हम इतने प्रभावित हो चुकित इतना इंप्रником सामने लाके रखने के बाद में उसको देख देख के उसको देख देख थे कि हमारा जीवन जीत है कि उसको देखते हैं भविश्चय का निर्मान करते हैं मुझे हैना 20 रुपे महना मिल रहा है अभी मैंने मुझे आने वाले तीन साल में मेरी तनका 30,000 होना चाहिए अभी 20 मिल रही है अभी 30 हो जाएंगी आने वाले 2-3 साल में ऐसा में प्लैनिंग कर रहा हूं उसका क्या संबन्द है 20,000 का आप यह क्यों नहीं बोलते कि मेरे लाक रुपए हो जाएंगी दो लाक मेरे संब्धवे आगे वहें से करो भीशे में क्या कर सकते वहँ हमारा बरता है अधों वहां से सोत हैं कि मुझे की तो 2009 मैं शूल में था तब मेरी नोट बुक जो एन मेरे दोस्त है वो लग ड़के गया है और उसमें वह नोट बुक लेके गया है और Wedi잖 यहीं मतलब जल्दी सुने वालों में का था और मैं सब्रे जल्दी उठा था रात को और देर से पढ़ता था उसने मेरे दर्वाजी के सामने लाके रखी नहीं मैं उठने के बाद देखा चार बजे तो नोटबुक नहीं थी उसके घर पे जाके फिर मुझे नोटबुक लाना हुआ कि अबनेक हो यह वा मैं बारा तेरा साल का था तब अधित अबी उसका असर मेरे उपर आज भी पढ़ रहा है और में देख रहा holy अभी मैं किकि किसीके ओप्र ट्रस्थ नहीं कर सकता हुँ है क्यों कि मेरे को हुआ कि 12 साल के ओमर मैं किसने तब ठोका दिया प्रश करूंगा नहीं लोग ट्रस पर दिने लोगों की ऊपर में भरुसा करूंगा नहीं यह मैंने कहां से लाय फ्यूचर कहां से क्रेट किया आतीत हम सब पूरा अतीत से प्रभावित होकर हमारा future जो हमारा भविष्य करते हैं वह तैयार करते हैं उसमें प्रब्लम हो जाता है तो मेरा यहां बोलना है कि आप आपका भविश्य निर्मान करो आगे आने वाले तीन साल में आगे आने पास साल में आप क्या करोगे क्या गोल से आपके, क्या रिजर्ट्स आप पाऊगे, क्या आउटकम आप त्यार करोगे और वो त्यार करने के समय कुछ भी मतला अतित से, जो हो गया उसको उसको कुछ यह नहीं कर सकते हैं, वो पूरा करो, उसका आज आपके उपर कुछ भी असर होगा नहीं डेफिनिटली आप क्या कर सकते हो वो महत वका है और उसके लिए आप आज कहा हो वो देखो और आज कहां जाना है कहां तक जा सकते हो देखो और आप कहीं भी जा सकते हो उसमें कोई लिमिटेशन नहीं आपने अपने आपको बंदक बनाया हुआ है बंदन में डाला हुआ है तो आपका भविश्या भविश्य से निर्मान करो ना कि अपने अतित से या भूत काल से या आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक यू वेरी मच फर वाचिंग दो